हाई गाईज, अन्रा पेंबल्स के और एक नई वीडियो में आपका स्वागत है हाज की इस वीडियो में हम लोग कॉस्मस के तरफ सा आने वाली एक बजट पैक पैक की रिव्यू देखने वाले हैं मैं कॉलेज स्टुडेंट हूँ तो मेरेको एक लैप्टाप बैक पैक चाहिए होती है ताकि मैं सुपदे शाम तक अपनी लैप्टाप्स, बुक्स, टिवेंच, एक एक करी कर सकूँ तो पिछले ही साल मैंने वो जो मैच्छी और बैक पैक है वो ली थी अब for the price वो बहुत सही है, really good quality but unfortunately उसमें मेरी 15.6 इंच वाली लैप्टाप फिट नहीं हो रही थी then मैंने सुचा थोड़ा सा और पैसा लगाते हैं, खर्च कर देते हैं and ये top of the line sky bag crew 4 ले लेंगे इसकी MRP around 6,000 थी but मेरेको थोड़ी जी डिसकांट मिल रही थी इस पे although ये backpack काफी expensive पड़ रहे थी, I anyway bought it thinking की एक बार कली cost है फिर 3-4 साल चल जाएगी boy was I wrong bag 8-9 महिने में चीरने लगी and 13 months के अंदर अंदर chainvain सब फट चुकी थी इसलिए I was searching for a backpack जोकी अच्छी quality की हो और ज्यादा महंगी भी नहीं हो तुझी समय मेरे को Amazon पर ये दिख गया reviews काफी बढ़िया थे but never trust Amazon reviews so मैंने अपने research करके finally इसे खरी लिया अरहम 1300 रुपीज में and this turned out to be a very good purchase decision backpack के तरफ आएं तो ये मैंने blue color मिली है पता नहीं है और कौन से colors available है बट हाँ मेरे को ये color अच्छी लगी को ये काफी subtle look दे दी है ये एक 37 liter की backpack है with dimensions of 18.75 into 12.75 into 9.5 height, width और depth in inches असान भाशा में बोलो तो काफी बढ़ी है इसमें काफी सारे compartments दिये गए है first compartment ये सामने में है इसके अंदार आप कुछ भी चोटे मुटे चीज़ रख सकते है उसके पीछे ये second compartment देखने मिल जाती है इसमें आप अपने pen drives, mobile phones, tiffin, cards, headphones, keys कुछ भी store कर सकते हो फिर आती है ये main compartment जो की काफी जादा spacious है इसमें मैं easily अपने दो दिन के travel के समान मोटे मोटे books, इसमें एक छोटे से tablet storage भी दी गई है बट मैं उसमें अपना exam body सब रख लेता हूँ उसके बीचे आपको ये laptop compartment में देखने मिल जाती है जहां पर up to 15.6 inch की laptop store कर पाएंगे laptop compartment की भी padding अच्छी दी गई है बाकि जो बहुत important होती है वो होती है इसके zip की quality जो बहुत जादा अच्छी दी गई है याँ भी I really like the quality zip बहुत जादा stylish and premium भी लगते है अब obviously आपको ये price पे Japanese imported YK के zippers नहीं देखने मिलेंगे but मेरी sky bags में जो zippers दिये गए थे ना उससे तो काफी better है ये बैक की quality की बात करने तो ये high grade 1680D PU coated polyester fabric की बनीवी है which is again really good and overall बैक की quality बहुत अच्छी लगी मने वो जो cheap वाली feeling आती है न वो इसमें नहीं देखने मिलेगी and hopefully जादा लंबे समय तक ये भटनी भी नहीं चाहिए back के नीचे में और एक छोटी से zip दी गई है zip को खोले तो अंदर में आपको एक rain cover देखने मिल जाती है वैसे rain cover सब साही है but I wish की इसको उपर के तरह से भी back के साथ attach करने के लिए clip दी गई होती उससे क्या होता है जब bike bike पर आप ride कर रहे है और bike high speed पर है तो rain cover खुलने के chances कम होते है वैसे मैंने इस bike पर use किया है and rain cover नहीं खुले बठाँ दी गई होती तो और better होता अब backpack के पीछे देखें और straps की बात करें तो इसकी straps बहुत अच्छे से padded है rare में पर padding अच्छी दी गई है बठ इसकी padding के लिए जो foam यूज करी गई है वो इतनी high quality की नहीं लगी मेरे को मतलब इतनी soft नहीं है softness थोड़ी सी और better हो सकती थी and quality भी थोड़ी सी और better expected थी बठ इसा कुछ खराब नहीं है ये price point पर सही है comfort की बात करें तो comfort अच्छी थी अब long hours में इद्धम भारी weight यूज करने से कोई भी bag को इतनी comfortable नहीं लगीगी बट हाँ normal weight के साब से bag comfortable है अब इसकी थोड़ी बहुत cons की बात करें यानि जो चीज मिरे को इतनी पसंद नहीं आई वो ये थी कि सबसे पहले ये जो bottle storage compartment दी गई है ना वो बहुत जाथा भिकार है इसमें normal mesh वाली storage दी गई होती और उसमें भी ये loop दे दी होते ना तो मुझे कोई problem नहीं था इसमें ये जो chain वाली ऐसे compartment दी गई है इसमें कोई भी bottle fit नहीं होती है mind you ये bottle storage के लिए बनाई गई है और अगर fit हो भी जाती है ना तो बहुत मुश्किल से होती है secondly इसके stitching के तरफ आयती ही तोड़ी से uneven लग रही है मेरे को that's not a problem in day-to-day usage but हाँ imperfection है तो बताना ज़रूरी है thirdly इसके interior की colors black है हर backpack manufacturer को ये याद रखना चाहिए कि कभी भी backpack की interiors black color की नहीं रखें because black होने से छुड़ी छुड़ी चीज़ेस की wallet, pen, pen rise, wires, cables ये सब backpack में ही खो जाते हैं और आपको दिखती नहीं है तो आपको अंदास्ते ही इसे निकालना पड़ता है हमेशा orange, yellow, sky blue ऐसे colors की interior होने से in my frank opinion better होता है चौथी, इसकी चेंज है एक pile के चंचन चंचन आवास करती है that might be distracting for some of you lastly, इसके जो hand handle दी गई है ये थोड़ी सी hard है मेरेको personally ये थोड़ी सी और soft और kushni दी गई होती तो better लगता but again not a big problem considering the price बस इसके अलावा और कोई cons नहीं देखने मिले मेरेको I was very impressed with the backpack I am sure आप जब इसे use करेंगे तो आपको ये बहुत धाथा पसंद आने वाली है इसकी एक मैं overall rating दूँ तो it will be 9 upon 10 easily तो वस गैस आज की वीडियो के लिए इतना ही वीडियो पसंद आईए तो like कर जीजेगा and चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा Thanks a lot for watching Unlap Impulse